प्यारे वद्यार्थियों सब तो पहला मेरे चैनल ते तो हड़ा बहुत बहुत स्वागत है जी वद्यार्थियों जिकर तुसी मेरे चैनल नू हजे तक सब्सक्राइब नहीं कीता ते इसनू सब्सक्राइब कर देओ बेल लाइक उनों जुरू प्रेस कर देओ ताँ जो मेरी हर एक नवी वीडियो दी नोटिफिकेशन ताँ नो मिल सके विद्यार्थियो भी पाग वलों सब्तम्बर टेस्ट लई मैथ विशे दे सैंपल पेपर पेज देते गए हान आई दी वीडियो विच आपाँ 10 मी कलास दे मैथ विशे दे सैंपल पेपर उनों हल करांगे विद्यार्तियो आओ होन पेला आपाँ सब्तम्बर टेस्ट दा सले बिस देख लेने हान पेपर आएगा ओभी तानु नजरा आ रहा है जी इस तरह पहला आपने को है वास्तिविक संख्या मा इस दे विच्व अथ नंबर दा दो कती संवी करन दे विच्व बारा नंबर दा अंक गिनित्तिक लड़ियां दे विच्व चौदा नमबर दा पेपर आएगा त्री पूद चैप्टर दे विच्चों ग्यारा नमबर दा अंकड़ा वग्यान दे विच्चों दास नमबर दा ते संभावना चैप्टर दे विच्चों आठ नमबर दा ते टोटल जो ताड़ा पेपर है वो असी नमबर दा होएगा ते देखो अपने को उड़े पाग देवेच अपने को एक एक नंबर वाले बत्ती प्रशन होनगे, एडा जो पाग है उस देवेच दो दो अंकां वाले आठ प्रशन होनगे, जो एडी पाग है उस देवेच चार चार अंकां वाले पांज प्रशन होनगे, जो ससा पाग है उस द लुए गांकरा वगयान चप्टर दे विच उंग जिस दे विच तानू कोई नो कोई मध्मान मद्धी का जंब हुलक दे लेटर कोशन आएगा जी ते आओ होना पहला कोशन पेपर देख लेने हम जिस नूँआ पना सौल्व करना है ते उस तो बाद आपना सिक विच्षान प यहां करके स्वाल्व करांगे इस वीडियो दे वेच ते जेकर वीडियो तानू वधिया लगेगी ता इसननू लाइक करदेना मेरे चैनल नू सब्सक्राइब करदेना आते बैल लाइक केंन réfléchतेनों भी जूर पैस करदेना सी यहां जो मेरी हर एक नमी वीडियो दी नो 때문에केश गुननखंड रोक नजर आ रहे हैं। इस गुननखंड रोक देविच आपने को दो डब्यां दे विच नमबर आ रहे हैं नीचे वाली इना आपने को गुना कर देना है। इननों गुना करके आपने को जो उपर वड़ा अग्यात अंग आ जाएगा ते ए देखो दो नों दो देनल गुना करांगे स्टोने इत्थे किया जाएगा अपने को चार इटमीन एस गुनन खंड रोक देवे जो अग्यात अंग है वो चार है इटमीन के डी ऑप्शन अथे वाई ब्राबर बी दा ग्राफ किचांगे तरह ओ ग्राफ किस तरह दा होएगा ए नीचे चार आप्शन विच्छों आपना अंसर दसना है कि इडि राइट आप्शन है जी तरूड जदो भी आपनों एक्स ब्राबर ए य ब्राबर बी ए य ते बी कोई भी नंबर अथे लिख्या होया है एंपने को option b mb यते d विच यका राफ आ अंसर होसकता है जी रहते सी आपना अंसर नहीं होसकता है जी हो आपवा बिंदू ऊट करना है बिंदू केड़ा है क्योंकि b दे विच लिख्या है a,g,d वियुऺ लिच लिख्या है b,ig a तա आपनों पता है कोई भी जदों आपां ग्राफ दे विच बिंदू लेना होंदा है तो पहला आपां x दी वैलू लेने हैं तो फिर कॉमा पाके आपां y दी वैलू लेने हैं तो देखो ते आना x किस देखल टू है a देखल इट मीन x दी जगा a लिखांगे ते y दी जगा ते देखो y ब्राबर b है ते a अपने को b आ जाएगा इट मीन a x ब्राबर a ते y ब्राबर b दा जो ग्राफ है और किते कटेगा केड़े बिंदू ते कटेगा जी बिंदू a कॉमा b ते इट मीन केड़ी option राइट है जी b option is the right option अपने को इस तरह है जी जेकर p एक अपाज संख्या है अते p केड़ी का दो नू पाग कर दी है ताम p हेट लिख्या विच्छों किस नू पाग कर दी है नीचे चार option देती हैं हो यहान हों सुन इस question देविच देखो की क्या है पहला कि जो p है ओ केड़ी का दो नू पाग कर है ते होना पादसना है के p हेट लिख्या विच्छों किस नू पाग करेगी ते जेकर p k दी का दो नू पाग कर रही है तो p जो है o k नू भी पूरा पूरा पाग करेगी पूरा पूरा बंडेगी इट मीन जेकर k नू भी अपाँ p देनाल पाग करांगे तो last विच अपने क पर ञकाक है बी ऑप्शों अगला क्विश्न अपने एस तरह है जी जे कर पिए एक्स ब्राबर दू एक्स लिकादो गाल्य जमा चार एक भापद एक दूकाती बहुपद है ताम फिए इस निन आपकानौ 6 छाह ऑपद है जोलकी उस देनाद कंपेयर करांगे ते उसमों पर एंबी द करांगे धो क्हांज और हो नगे स데 द द वनीके दो एकस दिका दो गमा जमा में भीके क्मासी को में यह दो एंबी दना है यू फूल है देखो A दा मुल 2 आ गया है B दा मुल अपने को 4 आ जाएगा ते C दा मुल अपने को 6 आ जाएगा जी आप लेना है शिफरां दा जोड शिफरां दे जोड दा स्टून अपने को फॉर्मला हुन्दा है minus b बटा a अपने को देखो 4 है उपर 4 आ जाएगा a दा मुल 2 है नीचे 2 आ जाएगा तो a देखो अपने को माइनस चार बटा दो दो दे पाड़े वेच इस दी कटिंग हो जाएगी दो एकम दो दो दूनी चार ते एस तोन अपने को आगया है माइनस दो बटा एक जो के माइनस दो दे बराबर आएगा इट मीन देखो केड़ी option राइट है जी C option is the right option इस ग्राफ दे वेच जो के लेट मी रेखा है एक वाई तूरा जो सिद्धी रेखा है तो तीसरी जो curved line है यह देखो मैं जो dark कर रहे हैं यह जो curved line green color देना मैं बना रहे हैं यह अपने को की है जी यह इस जो उपर लिख्या है question दे वेच y ब्राबर px दा अलेख यह अपने को इस दा अलेख है तो आपा इस दे वेच पता की करना है सिफ्रादी गेंटी पता करनी है तो आपा देखना है कि यह जो graph है अपने को y ब्राबर px दा जो अलेख है उसने x तूरेनू किनी जगा ते कट्या है ते आपना नजर आ रहे है इस graph ने X तूरेणु किनी जगा कट्या है देखो मैं डार कर रहे हैं एक जगा दो जगा तेन जगा चार जगा यह चार जगा कर लिए इस graph में इस गराफ ने X तूरेणु कट्या है इट मीन एथे आपने को सिफरां दी गिंती की निया जाएगी चार इट मीन केड़ी आपने को राइट आप्शन है जी बी आप्शन इस दा राइट आप्शन सुनावला कुशन इस तरह है जी एक वास्त्विक संख्या ए बहुपद fx दा सिफर कहलां दी है जे कर ये चार आप्शन देती हैं होई यहान ते आपने देखना है चार आप्शन विच्चों के डी आप्शन राइट है जी आपनों क्या गया है कि एक संख्या ए है जो के एक बहुपद fx दा सिफर कलाओं दी है a जो संख्या a है उस fx बहुपद दी सिफर कदों होएगी जे कर आपां जो x है x दी जगा ते a पर दिये ते answer अपने को 0 आज बे मतलब आपां x दी जगा ते a पर दिये ते a बराबर किस दी answer आज बे 0 ता आपा कमांगे कि जो a है ओ इस function fx दा की है 0 है जी ते देखो a वाली option आपने को किते आ रही है तर श्टों नजर आ रहा है कि a option आपने को आ रही है c दे विच f a is equal to 0 it means c option is the right option सुमाला question इस तरह है जी दित्ते चितर तों ए अपने को चितर दे विच दो समी करना दे ग्राफ देते हुए हान ते आपा ग्राफ दा की पता करना है ये समी करना दा की पता करना है जी हल पता करना है चार option देती है होई हान पहला देखो अपने को पहले विच जो अपने को समी करना है उसदा ग्राफ मैं ग्रीन कलर देनार डार कर रहे हैं जी देखो एक ग्रीन कलर देनार अपने को पहली वाली लाइन जो है समीकर उसदा ग्राफ आजाएगा दूसरा ग्राफ देखो जी मैं कर रहे हैं पिंक कलर देनार ड्रॉ ये देखो जी ए पिंक कलर देना ड्रॉ कर रहे हां दूसी लाइन दा ग्राफ ये जो दूसी लाइन अपने को है इस दा ग्राफ ते दोनों ही ग्राफ देखो आपस विच किस जगा इंटरेसर कर रहे हां काट रहे हां वो एक पॉइंट दे उपर काट रहे हां इस पॉइंट ए पॉइंट केड़ा है उपर लिखिया भी होया है जी क्यों 4,2 इट मीन ए जो 2 समिकरना है इना दा हल किया जाएगा जी डी ऑप्शन अपने को आजाएगी क्यों 4,2 जिते दोनों ही रिखामा दोनों ही समिकरना जो ग्राफ है आपस बिच कट दा है उपने को की होंदा है उस समिकरना दा हल होंदा है जी इट मीन आपने को समिकरना दा हल किया गया है जी 4,2 आएगा जी सुमागला कुछन इस तरह है जी जे का दो का ती समी करन AX दी का दो BX जमा C ब्राबर 0 दे मूल समान होन समान दा मतलब हुनदा है के मूल ब्राबर होन ता ये नीचे चार आप्शन है अपने दसना है के D Capital D लिखा है इस तरह मतलब Discriminant किस दे ब्राबर होएगा Discriminant 0 होएगा Capital D तरह मतलब हुनदा है Discriminant जहां जो D है O 0 तो बड़ा होएगा जहां D 0 तो छोटा होएगा जहां D 0 तो बड़ा जहां ब्राबर होएगा The stone is the right option है जी D 0 दे ब्राबर होएगा क्योंकि जे D अपने को 0 दे बराबर है ता जो समीकरन है दो काती समीकरन उस दे मूल वास्त भी कते बराबर हुन दे हान वास्त भी कते समान हुन दे हान जी समगला कोशन इस तरह है जी एपने एक दो काती सम्मी करना देती है इस दे वेच आपन डिस्क्रिमिनाट पता करना है जी ते चार ओप्शन देतीयां हुई यहान ते इसको डिस्क्रिमिनाट दा की फॉर्मला होंदा है हुने आपने पिछले कोशन दे वेच भी देख़्ा है डिस्क्रिमिनर्ट दा फॉर्मला हुन्दा है जी बी दी का दो कटाओ चार ए सी जेकर मैं इस दा स्ट्रक्चर त्यार करां तो ए देखो अपने को इते बी दा मुल पर आंगे बी दी का दो इते चार इत ब्रैकर दे विच इस ब्रैकर दे विच दा मुल पर ना है जी परसवर्म न अंप्मपता होना चाहीता है कि B यते A A B यते सीधा मुल की है ते त्याना देखो A जो उपर आपने को समिकरन लिखी है इस दे विच जो पहला एकस के दे नाल नंबर लिखिया है वो A है इट मीन A अपने को 2 आएगा जो X दे नाल नमबर लिख्या है वो B होएगा B अपने को कटा हो दा 4 है तो जो कल्ला नमबर है उपने को C है ते C अपने को किनना है जी 3 है ते देखोना आपा A B है ते C दे जो मुल है वो आपने पार दना है ब्रैकेट्स दे विच जिथे अपना स्ट्रक्चर त्यार किता है जी B दी जगा पर आँगे माइनस 4 A दी जगा पर दमाँगे अपना दो C दी जगा पर देना है 3 माइनस 4 दी का दो दा मतलब है माइनस 4 नू माइनस 4 दे नाल गुना कर दियो कटाओ, अनन वापस विच आपका गुना कर देना है 4 गुना 2, 8 अठूते याँ, 24 यह 24 आ गया है माइनस 24, होन देखो अपने को माइनस दे नाड माइनस यह थे कटा जाएगा 4 गुना 4 कर ना जाएगा, 16 माइनस 24 होन ते आनन देखो, 24 कटाओ देहान 16 जमा देहान, एक जमा दा होवे, एक कटाओ दा होवे ते आपका कटाओ करनी होंदी है 24 दे विच्चों आपका 16 कटा देना है कटा आगे आपने को 8 जाएगा, बड़ साइन किस दा लगेगा 24 दा, 24 वड़ा है, इसलिस दा साइन लगेगा minus 8, it means answer किना जाएगा minus 8 जाएगा, it means केड़ी option राइट है, जी B option is the right option ते नीचे चार आपनों आप्शन देतिया होई यहान ते देखना है ना, चार आप्शन विच्चों केड़ी option राइट है, जी देखो, AP आपनों देति होई है 2, 0, कटा होदा 2, कटा होदा 4 and so on ते AP जी terms नों आपनों किसना लिख देहान, पहले पदनों, पहली term नों A1 दूसरी जो term है A2, इस तरह अगली term नों आपनों लिख देहान A3, अगली term A4 and so on ते आपनों पढ़ा करना है इसदा जी, सांजा अंतर जिसमों आपन दूसरी term दे विच आपनों पहली term नों कटा देना होंदा है, इस देखो आपनों इस दा structure त्यार कर लेने हैं इस दे मैं bracket पा देती है, इस bracket दे विच आपना A2 दा मूल पर ना है कटा हो दा sign, फिर इस bracket दे अंदर आपना A1 दा मूल पर ना है फिर कटा हो दा 2, ते 0 कटा हो दो इस दो अपने को करना आ जाएगा जी, कटा हो दा 2, माइनस दा 2 आ जाएगा आनसर अपने को, ते देखो केड़ी option राइट है जी, B option इस दा राइट आप्शन जेकर P A, कटना A दी संबावना नों दसाओंदा है, ताहे एट लिख है विच्छों केड़ा कथन सही है नीचे चार option देती है होई यहाँ, ते आपना दसना है कि जो कटना A दी संबावना है, वो किस नंबर तो लेके, किस नंबर दे विच्छुन दी है ते इसनों आपना एक नंबर लाइन दे समझे दे हैं, यह दुख हमें एक नंबर लाइन ड्रॉ कर ली है नंबर लाइन दे विच्छ इस जगा अपने को 0, इस तरफ अपने को 1, फिर अगे 2, इदर कटा ओदा 1, कटा ओदा 2 ते हमेशा जो किसे भी कटना दी संभावना है, वो कितों लेके, किते तक लाइन कर दी है, नंबर लाइन दे विच्छ, 0 तो लेके, 1 तक यह हमेशा किसे भी कटना दी, जो संभावना है, वो 0 तो लेके, 1 तक ही लाइन कर दी है ना जी तो तो पिछे हो सकती है ते ना ही एक तो अग्य हो सकती है ते ए चार आप्शन दे विच देखो केड़ी अपने को आप्शन है जी पहले विच लिखे है के एक तो चोटी होएगी जो के गलत है दूसरा लिखे है एक तो बड़ी होएगी ए भी अपने को गलत हो गया त इस जगह ते आपने को कटाओ, एक दी जगह की आना सेगा 0, 0 तो लेके 1 तक किसे भी कटना दी संभाव नहुंदी है, जी 0 तो लेके 1 दे वेच वेच अपने को, 1 भी हो सकदी है, 0 भी हो सकदी है, ते बट 0 ते 1 दे वेच कोई भी नमबर A हो सकदा है, इट में अपने को A वा राइट आप्शन स्वून अदा कुछन इस तरह है जी दित्ते होए प्रेखना दे मुलना दे जोड़नू प्रेखना दी कुल गिंती नड़ पाक करके की प्रापत हुन्द है नीचे चार आप्शन देती हूं यहान मदमान, मदिका, बहुलक, जां विचरन सीमा स्वून इस दा राइट आप्शन है जी ए मदमान क्योंकि स्वून मदमान दा जो फॉर्मला हुन्दा है ओ हुन्दा है जी प्रेखना दा जोड़ बटा प्रेखना दी गिंती स्वून अगला कुछन इस तरह है जी किसे निश्चत कटना दे वापरन दी संबावना किन्नी हुन्दी है ते नीचे चार आप्शन देतिया हुई है हान ते स्वून किसे भी निश्चत कटना दे वापरन दी संबावना एक हुन्दी है इट मीन के डी आप्शन राइट है जी B option is the right option सुना अला कुशन इस तरह हैं जी किसे गेंद बाई दवारा 10 क्रिकट मैच्चां विच लईयां गईयां विक्टां दी गेंटी हेड लिखे उनसार हन ये जो 10 मैच्चां दे विच विक्टां लईयां गईयां हन ओ इस तरह हन जी इना अंकड़ेंद आपां की पता करना है बहुलक पता करना है बहुलक अपने को की हुंदा है कि जेड़ा नंबर अंकड़ेंद विच सब तो जादा बार आ रहा है उसनों आपां बहुलक कैदने हैं पैदा देखो जो भी आपांनों अंकड़े देते हैं इना नो पर rearrange कर लेने हैं पैदा छोटा फिर उस तो वड़ा फिर उस तो वड़ा इन्हों वद्दे करम वेच लिख देयां ते देख देयां कि केड़ा नंबर सब तो वद्द बार रहा है जी ते इस पुण आपाइना नो री रेंज कर ले है कट दे तो वद्दे करम वद्द पैना नजर आरहा है कि केड़ा नंबर सब तो जादा बार आ efficacy थे दो इट मेरें ए जो आण्कड़े हैं एना दा बाहुल्लक किस दे बराबर होएगा दो दे बराबर होएगा एट मेरें केड़ी ऑप्शन दोगतmore होई है जी चित्तर दा अधियान कर्के ये इट लिखया सही कफन चोनौ ओस ना दे चित्तर नो आपने अनेलिसस करना है औस देखना है कि ओस देखने चित्तर देखन दे भिशकों केड़ी उप्शन हो सकती है ने पार रबह देखन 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 है पता लगधा है कि जो पहली पुज है आर पी क्यू ते दूसरी आपनों त्री पूझ देती हुई है A, B, C इस दे वेच जो पुझा माँ दी लंबाई आपनों देती है वो थोड़ी जी अगे पिशे देती हुई है जिस तरह केड़ी पुझा किस दे नाल मैच कर रही है देखो 6 वर्ग मूल 3 जो है ते जो तीसरी पुझा है ओ तीसरी पुझा देनाल मैच करेगी ते होन आपा इसनों थोड़ा जा री अरेंज कर दे है दवारा डागराम नों ड्रॉव कर दे है उन देखो आपा होन दोने ही त्री पुझा नों री ड्रॉव कर ले है देखो B जगा C लखता है C जगा B लख देता है ते आपने को A वाली इस तरह आजाएगा ते फिर जो उपर नंबर हान ओ भी आपने को चेंज हो जणगे तेन पॉइंट आठ एदर चला जाएगा ते वर्ग तेन वर्ग मूल तेन आपने को इस तरह आजाएगा देखो दोनों ही जो त्री पुझा हान उना दिया जो पुझा वाहन आपस वेच मैच कर गई है याँ आपने कोण किस दे कोण देख कोलो सकता है क्योंकि A बन गई है हान जी आपस वेच सम रूप त्री पुझा दोनों ही त्री पुझा की हो गई हान सम रूप हो गई हान जे कर सम रूप हान ते एना दे कोण आपस वेच वेच बराबर होणगे यहान इन विच्चों गेड़ी एक सामकॉन इस An calculate जिस देवरीं एक कौन 90 गीरी दा होंदा है तो अने नीचे चार उप्षन देवरीं यहान आए चार उप्षन देवरी देवरीं केड़ीं पुझामा हो पाइथागोर स्थियुरम दे विच आपकी करना होंदा है पहला जो तेन पुझावादिया हुई यहां इना विच सारीयां पुझावानू आपस विच ही जेस पुझा देती हुई है उसनु उसदा पर वरक कर देना है जी देखो पहला अपने को पहली ऑप्शन आपकी कर दे हंपाने पहला अपने को लिखे है जी साथ दूसरा नंबर है ऐथारा ति तीसरा नंबर अपने को है जी चौवी हुञर अपने साथनु को उनिग जाएगा इसे तरह 18 नो उठारर ना गुणा करआंगे 30Cal आजएगा तो 2024 नो गुणा करआंगे या 570 आजएगा अपलों आपने करना है कि जो उपर दो पुजाएगा अपले हैं चोटी हुट आ पुजामा 7 तो 18 एना दा जो वर्ग द 예जा है एपने को आजाएगा 370 अपने को जो 370 है जेकर अपने को इस नंबर दे बराबर आज रहे जो 24 नूँ चौविना गुना करके अपने को आंसर है ए अपने को एक सामकोनी तरी पुझ होएगी बट ए दिखो आंसर सेम नहीं आ रहा है ये 370 तरा आ रहा है ये 576 तरा आ रहा है इत मुन जो पहली option अपने को सही नहीं है एक साम कोणी तरी पुच दियाँ पुजामा नहीं हो सकती है ते और होना आपां दूसरी option नों चेक कर देहां दूसरी option देवेच पुजामा देती है हुई 34 cm, 30 cm, 16 cm फिर नीचे सब तो वड़ी पुझा चौंती लिखांगे फिर उसे तरह 16 shellman गुना कर दियो 3 चौंती नूँओ 4 चौंती 4 ते जाएगा तीनु तीना गुना करांगे 900 आ जाएगा ते 34 चौनतीना गुना करांगे ते 1150 जाएगा जी अपने अपने जोड देना है जी जोड के देखो एना नू जोड के ते ए वड़ा जो आनसर नीच या है ते एट में ए वाड़ी आप्शन अपने को बिलकुर सही है जी सम कोनी त्री पूझ देखो जी इस तरह होईगी अपने को सम कोनी त्री पूझ इस देवेच नबबे डिग्रता कोन इत्थ होएगा जी 90 डिगर ते बिलकुल सामने वाली सब तो लंबी पुझा हुंदी है A 34 cm वाली पुझा जाएगी ते बाकी दो पुझा माँती है ते एक 30 cm जाएगी ते एक अपने को आजाएगी 16 cm ते ए इस तरह दी आपने को एक सामकोनी तरी पुझे बन जाएगी अपने को आपने को एक सामकोनी तरी पुझे बन रही है इना दी जाँ नहीं बन रही है पाग उड़े दा सेकिंड परशन ए अपने को है जी सही गलत वाला इस दे विच आपने को एक स्टेटमेंट लिखी होईगी कोई कथन लिख्या होएगा ते आपने दसना है कि ओ कथन सही है जाँ गलत है पहली स्टेटमेंट आपने को है जी एक अपाज संख्या दे तिन जान तिन तों वद गुनन खंड होंदे हान ते एस पुर्ण अपने को गलत स्टेटमेंट है क्योंकि अपाज संख्या मांदे सिर्फ दो ही गुनन खंड होंदे हान जिस तरह आप आज गुनन खंड बना लेने हैं किसे नमबर दे जिस तरह आप आज संख्या अपने को दो है इस दे सिर्फ दो ही गुनन खंड होनगे एक अते दो इस तरह आप आज संख्या अपने को तेन है इस दे भी दो ही गुनन खंड होनगे एक अते तेन इसे तरह अगली पार संख्या अपने को पांच है पांच दे भी सिरफ अपने को दो ही गुनन खंड होंगे एक ते पांच तो अपन पता लग रहा है कि कोई भी जा पार संख्या है उस दे दो ही गुनन खंड होंदे हन एक ते एक अपने आप ओ संख्या इसे तरह तेन दे अपने आप विच जो संख्या है वो होईगी इसे तरह कोई भी अपने को गलत कथन है क्योंकि दिखो बाई भी आपने को एक संपूरन संख्या है ते साथ भी एक संपूरन संख्या है ते जदो संपूरन संख्यामानों बटेयां विच लिखिया जानता है ता ओ की बन जानता है आपने को एक परमे संख्या बन जानती है जी क्योंकि बाई अते साथ दोनों ही संपूरन संख्या महान, इसलिए बाई बटा जो साथ है वो एक परमे संख्या होएगी, अपरमे संख्या नहीं होएगी अगला कतन अपने को इस तरह है जी जेकर रेखी सम्मी करना दा जोड़ा असंगत होवे ता उन्हा दा जो आलेक है वो समानतर हुन्दा है तो एस तो बिल्कुल अपने को सही स्टेटमेंट है नीचे ता देखो एक टेबल भी बने होया है टेबल दे बिच देखो जदो समी करना जोड़ा असंगत होंता है तो जो रखामा होंदी यहान, O की होंदी यहान, समांतर होंदी यहान इसमान अगला स्टेटमेंट इस्तरह है जी, X दी का तेन जमा दो X दी का दो ब्राबबर पांज एक दो का ती समी करन है एसमान अगली स्टेटमेंट अपने को इस तरह है, सारियां सम पुझी त्री पुझा सम रूप होंदी यहान, ते एसमान बिल्कुल अपने को सही करन है इस तरह आपां डाइगराम भी ड्रॉप कर लेने हान, जिस तरह मान लो के एक मैं इस सम पुझी त्री पुझ बना ली है जी, इस दियां सारियां ही पुझा मा ब्राबर होंदी यहान, ते एक का पां थोड़ी इस तो बड़ी सम पुझी त्री पुझ बना लेने हान, इस द तिर पूंच है पर इस देवर भी सारे ही कौन की होंगे 60 डिघ्री दे होंगे ते जित्थो सारे ही कौन आपस पर बराबर हूंदे हां ते ओ es Challenge 28 5 आपस विछ वर्रबर हूंदे हां ते ओ ट्री प miał देड़े किया हां ते यहां जाल भी आपसपी कून कोण कोण मेर्पूज है इसलिए साम रूपता दा एक नियम हुंदा है ए ए ए जा कौन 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 निजम जी इस दे तहत ए दोनों ही जो साम जिन्यावी सारियां ही साम पूजी त्री पूजा होन गियां वो सारियां ही साम रूप हुंदी यहां जी अगली statement है जी दो सामरूप त्री पुजान दे खेतर फल्दा अनुपात उना दिया संगत पुजामा दे अनुपात दे वर्ग दे बराबर हुन्दा है ते ए स्वन बिलकुल अपने को सही statement है जी यह अपने को सुन चैप्टर 6 जो है त्री पुजान उस दे विच एक थियूरम है जिस दिये एक statement है जी सुन आगली statement इस तरह है जी P E दे उपर बार E नहीं दी समबाब नानुद दरसा होता है तो P E जमा P E नहीं बराबर 0 होवेगा यह समबन बिलकुल गलत statement है क्योंके P E ते P E नहीं E नहीं मतलब E दे उपर बार पा देओ तो इना दा जोड हमेशा एक दे बराबर होनदा है बट ए ते लिख्या है कि इना दा जोड 0 दे बराबर होनदा है जो के एक गलत statement है जी सुन आगली statement इस तरह है जी इस दे वेच आपानो मदिका बहुलक ते मदमान दा एक relation देता होया है उना विच की संबन्ध है ए दस्या है तेन मदिका बराबर होनदा है बहुलक जमा दो मदमान ते ए बिलकुल सही relation है जी सुन अगला question अपने को है जी खाली थामा परो ते खाली थामा परोदे वेच भी आपानो चार option देतिया होनगी है ते चार option दे वेच भी आपान एक ही option चूज करनी है ते पहली अपने को खाली स्थान बड़ा question देखो केड़ा है जी दो लगातार अपा आज संख्यामा दा मास अवर डैश होनदा है ते चार दो लगातार अपा आज संख्यामा दा मास अवर हमेशा एक होनदा है ते चार भी आपने को किया जाएगा एक का जाएगा ते चार अगला question है जी जेकर PX ब्राबर AX दिका दो जमा BX जमा C एक दो काती बहुपद है ते चार अपने को किया जाएगा सिफरा दा गुनन फाला जाएगा अगला question अपने को इस तरह है जदो रेखी समय करना दे जोड़े संगत होन ते उना दा अलेक डैश होवेगा नीचे चार आपनो option देती है होई यहाँ ते इस ले तुसी जदों भी अपने को रेखी समय करना दे जोड़े दा questions तूर ना होदा है तो तुसी यह जो नीचे टेबल है इस टेबल नूँ चंगी तरह याद कर लेना है अपनों क्या है कि समय करना दा जोड़ा है उस संगत है और देखो जे कर अपने को जोड़ा संगत होई ते वना दा अलेक ही रूप की हुंदा है रखामा काट मियां भी हो सकती है यहाँ ते समपाती भी हो सकती है अट मेरे केडी option right है जी, ए वाली option अपने को सही हुएगी काट मियां जां समपाती रखामा अगला कुछन अपने को इस तरह है जी एक का अपानो दोकाती सम्मी करन देती है ते अपान दोकाती सम्मी करन दे मूल दसने हान किस तरह दे हान ते ये चार अपानो आप्शन देती है होई है हान ए चार आप्शन देविच हपां देखना है कर ठीड एपनी right आप्शन है ते इस table अनु तू से student जाद रख लना है मूलां दी परकिर्टी किस तरह हों दी है ते इसलिए आपा मूलां दी परकिर्टी पता करना है डी करना है条ура, Moral byERS, D, D तो अपनु पता लगेगा डिस्क्रिमिनेट दी वैल्यू तो के उस दे जो भी दो काती समय करने हैं उस दे मूल ना जी पर किरती किस तरह दी है जी ते आओ इस कोशन दा पहला आपां डिस्क्रिमिनेट फाइंड आउट कर दे हैं जी बीदा अपने को की फॉर्मुला होंदा है जी बी स्क्वेर माइनस चार एसी बीदा का दो पर ते इस दा परना स्ट्रक्चर मा लेने हैं जी बीदी का दो इस ब्रैकर दे विच आपां बीदा मूल पर नगा है चार फिर एक ब्रैकर इस ब्रैकर दे विच आपां सीधा मूल पर नगा है जी अपने को देखो एथे a, b, c क्या है जो x दे अगे लगा है नमबर ओ 1 हो या ओ आपने को a होएगा जो x दे नाड नमबर लगा है ओ b होएगा तो a जो तीसा नमबर है जो जिसदे नाड x नहीं लगा अपने को c होएगा it means b अपने को की है जी 2 दे बराबर है यह थे अपाँ X नहीं लिखना, एकस दे ननल जो नमबर लिखना हो लिखना है जी, इससे तरह x केर दे नल ए है, A अपने को 1 है, जे कर कोई नमबर न होबे तो धे, वान होंदा है, इससे तरह C आपने को है, माइनस पांच होन दो दी का दो दो दी का दो दा मतलब हुंदा है दो नू दो बर गुना करदेना है दो गुना दो चार आ जाएगा ए नू गुना करांगे देखो दो माइनस साइन नजर आ रहे हैं एक ए वड़ा माइनस साइन है एक A बढा माइनस आईन है माइनस नूँ माइनस दिना लग गुना करांगे तो A जमा वे चेंज हो जाएगा तो चार गुना एक गुना पांज अया अपने को V आजाएगा तो V जमा चार सुन ए अपनेért को आगया है जि चौवी की हुंदी है मूल वास्तविक होंगे ते वक वक होंगे इट में किरी आप्शन राइट है जी ए वारी जो सेकेंड आप्शन है कि मूल वास्तविक भी हन ते असमान हन असमान की हुंदे हन वक वक इट में ए बी वारी आप्शन सेकेंड आप्शन अपने को सही आप्शन है जी अगला कुछन अपने कुछ तरह है जी एक अंक गिनित्तिक लड़ी आपन देती होई है ते अंक गिनित्तिक लड़ी दा आपन दसमा पद पता करना है जी ते ए चार आप्शन देविच देखना के राइट आप्शन है जी ते ए देखो अंक गिनित्तिक लड़ी देविच अपने को 5 है जी इस आंकल गनितिक लड़ी दे विच जितों आंकल गनितिक लड़ी स्टार्ट हुंदी है वो अपने को A हुंदी है पहला टाम ते फिर आपा पता करना हुंदा है D सांजा आंतर सांजा आंतर की हुंदा है कि A2 दे विचों आपा A1 नों कटाना हुंदा है A2 दूसरी टाम हुंदी है A1 अपने को पहली टाम हुंदी है इस ब्रेकर दे अंदर A2 ते इस ब्रेकर दे अंदर आपा A1 दा मूल परना है A2 देखो आपने को की है जी 8 ते A1 अपने को की है जी 5 उ पाद पता करना है A10 ते A10 दा की फॉर्मुला हुंदा है A जमा 9D उन देखो अपने दा मूल पार कर देना है 9 इस ब्रेकर देवेच D दा मूल पार देना है A दा मूल देखो अपने को 5 है ते D दा मूल अपने को 3 है ते A देखो 5 ते 9 नो ते इन देनाल गुना करांगे, 9 ते यां 7, 7 दे वेचे 5 जोडांगे ते स्टून अपने को आजागा बत्ती, इट में के डियो आप्शन राइट है, जी, ए बी वाड़ी आप्शन राइट है, अपने को है, सारे चकर डैश हुन दे हा, ते इस दी राइट आप्शन ह है, जी, अपने को सामरूप, इसनों डाइग्राम देनाल समझ दे हा, इस तरह मालो के अपने को एक चकर है, एक इस तो थोड़ा पाहूर बड़ा चकर मुना लेने हा न, फिर इस तो एक बड़ा चकर मुना लो, ते ए देखो, सारे ही चकरा दा, दो शेप है, वो अपने को इको जई है, बट अकार जो है, जो साइज है, वो अपने को छोटा बड़ा हो सकदा है, ते सामरूप वेच अपने को ही होंदा है, कि जिन्यावी अकरेतियां हान, जिन्यावी अपने को शेप सान, उना दा जो शेप है, वो इको जई होगी, बट जो साइज है, वो छोटा हो सकदा है इट मीन ये सारे ही जो चक्कर हान की हान समरूप हान आपस विच इत् condition अगला कोछन इस तरह है जी निमन विच्चों डेश केंदरी प्रवर्तिदा माप नहीं है ये चार उप्ष्ण विच्च आपअप देखनी है राइट उप्ष्ण है जी ते राइट आप्शन अपने को है जी विचलन सीमा जो केंदरी प्रवेटी दा माप है उस देविच मदमान भी ओंदा है मदी का भी ओंदी है ते बहुलक भी ओंदा है बट विचलन सीमा उस देविच नहीं ओंदी है जी तो अगला कुशन इस्तरह है जी एक सिक्के नू एक वार उशालिया जानता है तो चित प्रापत करन दी की संभावना है तो इस दा अपने को चार आप्शन दे विचो राइट आप्शन आएगा जी एक बटा दो ते आओ देख दियां किस तरह हो दा है जी आपन पता है कि जिदो एक सिक्कें उशाल दे हां ते हैड चित आउन दी संभावना भी एक होंदी है ते टेल आउन दी संभावना भी एक होंदी है ते प्रॉबिल्टी दा किसे कटना दी संभावना दा फॉर्मला गी होंदा है कटना दे अनकूल पर नाम बटा कटना दे कुल पर नाम होन कटना दे अनकूल पर नाम की हैं आपना प्रापता करना है चित प्रापता करना है चित आपने को किन्नी बार है सिर्फ एक बार है जी चित आपने को एक बार है इसनों इंग्लीश विच हैड के देने हां एचनल डूर कर दे हां ते जो टेल हुंदा है उसनों आप पंजाबी विच पट के देने हां ते कुल परणाम क अपने को head भी आ सकता है, tail भी आ सकता है, कट ना दे कुल प्रणाम आपने को दो हन, it means आपने को चित प्रापत करन दे संबावना के नियागी है, एक बटा दो आ जाएगी, जी, अगला कुश्ण इस तरह है, जी, जे कर atcf, एक दो आपने को संख्यामा देती है, हान एना दा atcf किस देकल टू है, नौ देकल होए, ता एसे ही दो संख्यामा दा आपना lcm पता करना है, ते इस दे लिए आपना formula नीचे लिख ले है, जो आपना formula यूज करना है, lcm गुना atcf ब्राबर दो संख्यामा दा गुनन ते देख्यामा आपना lcm पता करना है, ते एसे एफ दी वैल्यू आपना नौ देती होई है, जी 9, एसे एफ दी जगा आपना नौ पार देना है, दो संख्यामा दा गुनन फाल, होन केडियां, दो संख्यामा आपना ओ हन जी 306 ते 607 बंजा, 306 गुना 607 बंजा, ते एथ ए जो इदर 9 है, इस 9 नौ आपना इदर नीचे लाजना है, ते हून देख्यों जे कटिंग हुन दी आपना कटिंग कर दनी है, 9 दे पाड़े वेचे कटिंग हो जान दी है 306 दी, कटिंग करके अपने को आ जाएगा, चौनती, तूसी इसनू ड़ाइड भी कर सकते हो, देख्यों कि थे, अपने को पूरा पूरा बंड़े आ गया, चौनती थे, ते हून अपना चौनती नू गुना कर देना है, 607 दे नाड, ते गुना करके स्टून अपने को आ जाएगा, जी, बाई 308, ये स्टून अपने को बाई 308 की आ गया है, जी, LCM आ गया है, जी, संख्यामा 6, 72 अटे 100 वीदा, अपा आज गुनान खंड भी दी रहीं, अपां मस अब पता करना है, ते देखो, स्टून संख्यामा अपने को केडिया हान, जी, एक का अपने को संख्या दिती हुई है, 6, 6 दे अपा आज गुनान खंड बना मांगे, ते ए बन जानांगे, 6 दे 2 अते 3, इसे तरहां अपा होन 72 दे भी, अपा आज गुनान खंड मांने हान, पहला दो ते करांगे, 72 आ जाएगा, 6 ते, फिर 2 ते पाड़े वेच देखो, 6 जाएगा, अपने को 18 ते, फिर 2 दे पाड़े वेच, 18 जाएगा, 9 ते, फिर 9 होन 3 दे पाड़े वेच हान, पहला 2 ते जाएगा, 60 फिर 2 ते जाएगा, 3 फिर 2 ते जाएगा, 3 फिर 15 आ जाएगा, अपने को 6 दे, अपा आज गुनान खंड की बन गे हान, 2 गुना ते, इसे तरहां 72 वेच देखो, 2 तेन बारी है, ते तेन दो बारी है, ते तेन दो बारी है, दो नुँ अपां त बार लिख लणा है थे तेन आपकएं दो बार लिखिलाने हैं इस इतराanswer 72 गिस मातव थासर पांच पांज है थे स्थेश्आ के वह संजी गुननख अब करना है एंस स्थेश्आ दा मासव घराओ सांजा आ रहा है जी छे देवेच भी बहतर देवेच भी देख सो भी देवेच भी अगला नमबर अपने को तेन है तेन भी देखो अगला नमबर भी जो तेन है इना सार्यां देवेच सांजा आ रहा है इट में होर छे दे कोई होर अपने को गुनन खांड नहीं हान इट में लिएवाबर अगला कोशन अपने को इस तरह है जी एक दोकाती बहुपद पता करो जिस दे सिफरांदा जोड अते सिफरांदा जो गुननफल है वो करम बर 4 ते एक दिता होया है यहते देखो सिफरांदा जो जोड है वो चार दे बराबर है जो सिफरांदा गुननफल है वो एक दे ब्राबर है ते सुना पांकी पता करना है दो काती बहुपद पता करना है ते दो काती बहुपद करना पता करना दा फॉर्मला की होंदा है जी एह होंदा है जी X दिखाद दो, कटाओ, S, X, जमा, P, इते उन S अते P की है, त्यान न देखो, S अपने को सिफरांदा जोड़ है, ते P अपने को सिफरांदा गुननफल है, त्यान देखो, X दिखाद दो, इते मैं ब्रैकेट पाती है, S दी जगा, इते अपने सिफरांदे जोड़ दा मुलपर दिना है, X जमा, फिर इते देखो, S अते P दी जगा मैं ब्रैकेट पाती है, इते अपने सिफरांदे जोड़, अते सिफरांदे गुननफल दी, वैल्यू पर नहीं है, उसदा मुलपर नहीं है, होन देखो, S सिफरां दा जोड किस देखकल टू है 4 देखकल है ते S दी जगा ते 4 आ जाएगा सिफरां दा जब गुनन फाल है P A किस देखकल टू है 1 देखकल ते A ते 1 का जाएगा ते A बन जाएगा X दी का 2 कटाओ 4X जमा 1 ते A इस तुन दा अपने को आ गया है पता करने देशनों रहे थे अपने को 2 का ती बहुपत विच दो मैच्ट होंदे है जाता आपां 2 का ती सूतर लगा के इस देखकल पता कर सकते है जाते आपां जो 7 मी एठमी तों ही फार्मले लगां दे आ रहे है Middle Term Splitting जो बेच वाली टर्म है उसनों तोड़के अपां इस दे शिफर पता कर सकते है ते आज दी वीडियो बीच में तानों इसे मैथर ना जो सेंटर वाली टर्म है उसनों तोड़के अपां इस दे शिफर किस तरह पता करने है उस मैथर ना कर दे है अपां देख़ो अपने को center वाला number केड़ा है minus 2 minus 2 पहला देखो अपने को x दिका 2 minus 2 x minus 8 यह है अपने को इस x दिका 2 देखे कोई number नहीं है ते यह अपने को 1 का जाएगा हुन आपा 1 ते 8 नू कारजन है कटा हूँ 8 नू गुना 1 नू आपा कटा हूँ 8 देना गुना किता ते 8 नू आपने को कटा हूँ 8 जाएगा ते हुन आपा की करना है जो center वाला number है उसनों 2 पाड विच ब्रेक अप करना है इस दे विच 2 number आपने को minus 2 दी जगा आपा हुन अगरे 2 number दोड विच इसनों तोड़ देना है वो 2 number के दा होने चाहिए दे के आपने को कटा हो दा आठावे ते sign किसना लैने हान पहला sign अपने को as it कटा होँ दा आजाएगा पहला number वो जो है जो कटा होँदा आजाएगा ते 2 number की हुनदा है इस कटा होँदे sign नू इस कटा होँदे sign नल गुणा करके इत्या अपने को प्लस दा साइन हा जाएगा अपने दो नमबर लेने हान जेना नूँ कटाओ करके क्योंकि एक कटाओ वड़ा साइन है एक जमा वड़ा साइन है जे कर एक कटाओ ते कि जमा वड़ा साइन होए तो उन्हानों पर कटाओ करना होंदा है दो नमबरानों कटा के अपने को कटा हो दा दो आज भे ते गुना करके अपने को माइनस कटा हो दा आठ आज भे ते इस तरह देखे डे नमबर हो सकते हैं हन ओ हन चार दे दो इट में होन tuyni आपने को किया गया देखो इसनों अफले पैरले वाणा टर्म है उसनों भी एजिट लिख देता जो लास्ट वाली टर्म है वो भी आपने को एजिट आ गयी सिर्फ जो सेंटर वाणा नमबर सेगा वो आपने को 2 पार्ट दे विच ब्रेक अप हो गया ते जमादा 2x ते हुन देखवा अगले step विच की करना है x दी का 2 है इसनों अपना x x दूबर लिख लिया 4x एसे तरहां 2x भी एसे तरहां ते 8 नों अपना लेख सकते हैं 4 गुणा 2 हुन पहले 2 दे विच देखवा अपने को की चीज का मना रही है इना विच अपने को x का मना रही है x नों अपने को बार कर लाना है अंदर बज गया x कटा हो 4 इसे तरहां हुन ए जमादा साइन है इसनों इस तरहां रिखना है हुन इना दूआ विच देखवा की का मना रही है इना दूआ दे विच अपने को 2 का मना रही है दो नों आपने को बार कर लाना है अंदर फिर आपने को बच गया x कटा हो 4 ते होन आपने को बार कर लाना है x कटा हो 4 बार आ जाएगा ते अंदर की बार जाएगा देखो आपने को x जमा दो ते होन आपने को सिफरां किस तरह पता करने है हान आपने शिफर पता करने हैं जी एक्स कटाओ चार नों भी आपना बराबर 0 लिख देना है तो एथों अपने को एक्स के इस दे बराबर आ जाएगा 4 दे एक्स जमा दो जो है उसनों भी आपना जाएगा एथों एक्स के ना जाएगा माइनस दो एट मिन अपने को जो दो काती बहुपधियां उस दियां सिफरां की आ गई यहां जी एक एक्स दी वैलू अपने को चार आ गई है दूसरी एक्स दी वैलू अपने को दो आ गई है तो कॉमा पाके आपने दो वैलू लिख देनी यहां इसनों अपने को अलग-छाद होंदे हैं पर इत्याप अलगा दनी है विलोपन विदी विलोपन विदी नाल देखा आपने किस तरह सौलव करना होंदा है पहला पहली जो समी करन है उसनों लिख लेना है 7x-15y ब्राबर 2 ते दूसरी समी करन अपने को है एक्स जमा दो वाई बराबर तेन तो हुना पांगी करना है इस दे समीकरन दे वेचा पांगी करना है जो अगले नमबर हान एक्स दे अग्गे नमबर लगे हान जेतो एथे नीचे आपने कोई एक्स दा कोई नमबर नहीं थे तो उसी एथे एक लिका लगाना है इसनों आपाँ उपर नीचे गुणा करना है उल्टा के जो उपर साथ है वो नीचे गुणा हो जाएगा एक जो है उपर गुणा करना है जी उन गुणा जदो एकनू आपाँ इस पूरी रकम देनाल गुणा करना है देखो जी एकनू इस पूरी रकम देनाल अपाँ गुणा करना है ते किया जाएगा एक देनाल गुना करांगे ते 7x एदें आ जाएगा 15y भी एदें आ जाएगा ते 2 भी इस तरहीं आ जाएगा होन दूसरी अपने को है जो नीचे है आपा होन 7.9 पिस देनार गुना करना है इस पूरी रकम देनार इस 7.9 अपा गुना करना है ते देखो 7.1 अगा 7.2 नी 14 प्लस दे आजाने के ते 7.31 आजाएगा ते होन अपा इस दे साइन चेंज कर देने हाँ जी नीचे वारी जो टर् नीचे वरी term दें साइन चेंज कर देने हान तो ए देखो 7x दे नाद 7x कट या जाएगा माईनस पंदना ते माईनस 14, हुन 14 दा प्लस वड़ा साइन नहीं आपना देखना आपन नीचे वड़ा माईनस वड़ा साइन देखना है जी, ए माईनस उन तीy आ जाएगा ते, 2-1, A-9 आ जाईगा, जी होनों देखो हो, माइनस ना माइनस कट्टा आ जाएगा ते, अगे स्टून आपने को किया जाएगा, देखो, जी उनती, वाई बराबर, उन्नी है ते, य तो, य दा मूल आ जाईगा, उन्नी बटा उनती ए इस्टोन होन जो वाईदा मूल है इसनों आपां की करना है equation number 1 ए जो उपर समिकरन ए उपर आली समिकरन पैदी 1 है दूसी समिकरन अपने को 2 है आपां समिकरन 1 दे विच भी इसनों पार सकते हैं ते समिकरन 2 दे विच भी इसनों पार सकते हैं ते अपना की करना इसनों समीकरन 2 दे विच पार देना है, 2 वेच परन्ते, इसनों आपना समीकरन 2 दे विच पर देना है, जी, एथे देखो समीकरन 2 कीसी x जमा 2y ब्राबर 3, x इसे तना जाएगा, जमा 2y, y दी वैल्यू की नहीं है, जी, 19 बटा, 19, ते ब्राबर अपने को जाएगा जी, 3, उन इस तो अग्ले देखो, जी, x इसे तरह रहेगा, दो नहीं आपना उन्हीं देना गुना कर देना है, 19 गुना दो, 28, बटा, 19, ब्राबर अपने को 3, उन इस तो अग्ले स्टेप ज़िच देखो, जी, आपना की करना है, x इस तरह इदर रहेगा, 3, इस नहीं अपां दूसी तरफ shift का देना है, दूसी तरफ जाके ए बन जाएगा, कटा अखती बटा, 19, ते तेन बटा आपंगा एक लिख लणा है, ते एदर आपंगा देना है, दंबरू multiplication, करना है, जी, दंबरू multiplication, दंबरू multiplication, विच की होन दा है, कि ए जो नीचे अनत्ति अपने को है ए अनती एदर उपर गुणा हो जाएगा अनती ते ना गुणा हो जाएगा ते ए स्तासी आ जाएगा ए जो एक है ए एदर उपर अठती ना गुणा हो जाएगा ते अठती गुणा एक अठती आ जाएगा ते अनती नीचे एक ना गुणा हो जाएगा ए दोने x दी अपने को a value आ गयी है, ते y दी वैलिव अपने करड़ी B2 ते C1 बटा C2 दी तुलना करके पता करो के रेखी समी करना दा जोड़ा एक रेखी समी करना दा जोड़ा एक रेखी समी करना दा दिती होई है तो दूसरी रेखी समी करना दा जोड़ा ओ संगत है जां असंगत है तो इस दिले तुसी ए वाला जो टेबल है ओ चंगी तरह य पहला समीकर्ण लेख लेने हां ते next जमा 2y बराबर अपने को 5 ए पहली समीकर्ण है जी दूसरी समीकर्ण है 2x कटाओ 3y बराबर 7 ते पहला आपा पता करना है जी a1 बाइ a2 a1 बाइ a2 किस दे बराबर होएगा ये जो x दे अग्ये नमबर लेखे हां वो अपने को हमता जी a1 a2 ते a आजाएगा 3 बाइ 2 इसे तरह b1 बाइ b2 b1 बाइ b2 अपने को की होएगा जी b1 बाइ b2 किस दे बराबर होएगा ये जो y दे अग्ये नमबर लेखे होए हैं y दे अग्ये देखो उपर 2 है नीचे कटाओ दा 3 है ते a होंते आना देखो जो a1 बाइ a2 ते b1 बाइ b2 ह दोनों आपस विच बराबर नहीं हान ए थे 3 बटा 2 आ रहा है ते b1 बाइ b2 के दा दो बटा कटाओ दा 3 आ रहा है ते आपस विच बराबर नहीं हान ते जे कर ए आपस विच बराबर नहीं हान ते की कंडिशन होंदी है जी अपने को जी आपस विच बराबर ना होए रेख गी तरह फैंटी होई बवंजा पत्यां दी ताज दी गुटी विच्चों एक पता बाहर कड़ेया जानता है इस दी की संभावना होवेगी की पता हुकम दा होवेगा दूसरा है पान दा गुलाम होवेगा तो इस पर गुशन दो सॉल्व करना है सब तो पहला आपां किसे भी कटना दी संभावना दा फॉर्मला लिखना है जी कटना दे अनकूल पर नाम बटा कटना दे कुल पर नाम ते नीचे देखो जिसतना लिखा है पहला आपां होकम दे पत्ते दी संभावना पता करनी है ते फिर नीचे पां दे गुलाम दे पत्ते दी ते इस देखो आपने क इएक बटा गुलाम इश्दिया पां ना पता करने है बवंजा पत्ते हैं विच्चों के पान दे गुलाम दे ओन दी की संभावना है जी ते पान दे पत्ते विच्च गुलाम आपने को सिर्फ एक की ही हुनदा है जी ते ए उपर कटना दे जो अनकूल परणाम हान एक का जनगे कटना दे कुल परणाम अपने को बवनजा है इट मीन पान दे पत्ते दे संबावना की है जो गलाम ओन दी एक बटा बवनजा जी सुना अला कोशन भी अपने को संबावना चाप्टर विचो है इस विच है के एक थेले विच तेन लाल अते पांच कालियां गेंदा हन जी मैं कतान उसक्रीन दे उपर नजर आ रहा है के थेला उस दे विच तेन लाल अते पांच कालियां गेंदा हन ते इस थेले दे विचों अचानक एक गेंद बाहर कड़ी गई है ते इस दी की संबावना होवे की कि जो कंडी गई गेंद है पहला ते अपा देखना है कि लाल गेंद होन दी की संबावना है ते फिर दूसरे ते अपा पता करना है कि लाल गेंद ना होन दी की संबावना है ते इसमें क्वेशन हो जो सॉल्व करना है सब तो पहला तुसी संबाबना दा ए फामुला लिखना है कटना दे अनकूल परणाम बटा कटना दे कुल परणाम हुन आप पता करना है लाल गेंदा दी संबाबना ते देखो लाल गेंदा अपने को किनिया हान तेन गेंदा हान जी लाल गेंदा ते कट ना दे अन्कूल प्रणाम आपने को तेन आजानेगे, कट ना दे कुल प्रणाम हान कि कुल गेंदा कि निया हान ते थैले दे वेच कुल गेंदा आठ हान ए आ जायगा 3 बटा तेना दी कटिंग भी नहीं हो रहे येक ही अंसर आजायगा इसी तरह दूसरा है कि लाल गेंद ना होए ते किनिया गेंद हान जो लाल नहीं हान ते ओ अपने को हान जी पांज गेंद हान जी जो लाल नहीं हान ते कटना दे अनकूल पर नाम अपने को पांजा जनगे कटना दे कुल पर नाम अपने को आठा जनगे इट मीन लाल गेंद ना और ती की संभावना है जी पांच बटा आठ है जी इस तरह है जी दो का ती समीकरन अपन देती होई है ते इस दे अपने को दो मैच्छर होंदे हैं पहला होंदा है कि विजकार वाली टरम नो स्प्लिट करके तोड़के अपने मूल पता कर सकते हैं ते दूसरा होंदा है दो का ती समीकरन ते इते अपन दो का ती समीकरन नो सॉल करांगे दो का ती समीकरन दी मदद दे नाल अपन इस कोशन नो सॉल करांगे जी ते सब तो पहला देखो आपन इस समीकरन नो लिख लेने हा ते इस दे विच्छों आपन इस नो जो दो का ती समीकरन दा आम रूप हुंदा है जर्नल फॉर्म उस दे नाड़ कंपेर करके उत्थों आपां ए भी यहते सीधा पहला मुलपता करांगे इसनों दो काती सम्मी करना जो आम रूप हुंदा है उस दे नाड़ आपां इसनों कंपेर कर देना है जी देखो ए एक्स दिका दो बी एक्स जमा सी ब्राबर जीरो ते एथों आपां ए बी यहते सीधा मुलपता कर लाँगे जी ए अपने को किन आएगा देखो जो एक्स केर दे नाड़ नंबर लगा है ओ ए है ए अपने को तेना आगया है एसे तरह जो बी है एक्स दे नाल जो नंबर लगा है ओ बी है नाल साइन भी आपां नाल लगाना है जी बी अपने को आजएगा कटाओ दा वर्गमूल दो वर्गमूल छे ते सी अपने को आजएगा स्टूटन दो दे ब्राबर जी ते हुन अपने लगा दना है डिस्क्रिम्न अनदा फ़ाम्मला जी डिक डंदा डिस्क्रिम्न अनदा की फ़ाम्मला हुन्दा है वी दी का 2 कटाओ, 4, A, C ए देखोने से स्ट्रक्चर त्यार कर लेने हैं एथे अपने बी दा मूल पर ना है कटाओ, 4, एथे ते इस दा मूल अपने को है जी दो हुन कटाओ दो वर्ग मूल छे दा उपर वर्ग है वर्ग दा मतलब इसनों दो वर्ग गुणा करांगे ते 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 इसनों दो जीरो होए ता जो समीकरन हन उस दे जो मूल होंदे हन ओ की होंदे हन वास्तवे कते बराबर होंदे हन ते बराबर मूल जदो होन उद आपने को मूल दा फॉर्मला की होंदा है क्योंकि D अपने को जीरो आ चुका है इसले आपड़ D नो नहीं लिखना है ते फॉर्मला अपने को की आएगा कटा ओधा B बटा 2A अपने फिर अपना मूल पर देना है B ये ते A दा एक की वैलू लानी है क्योंकि दोनों बार अंसर सेम आएगा अपने को इसलिए अपना एक वैलू ही लानी है कटा ओधा ये थे ब्रैकर दे वेचे B ते नीचे 2 इस ब्रैकर दे वेचे A दा मूल पर ना है ते देखो फिर आपँ B ये ते A दा मूल पर देने है ने इस जगाते ते B दा किनना है कटा ओधा 2 वर्ग मूल 6 ते A दा मूल अपने को 3 है जी होन देखो कटा ओधे नाल कटा ओकर कट्या जाएगा ते 2 देनाल 2 कट्या जाएगा तो उपर अपने को बच गया है वर्ग मूल 6 बटा 3 वर्ग मूल 6 नू सुन की लिख्या जा सकता है वर्ग मूल 6 नू अपां तोड़के लिख सकते हैं वर्ग मूल 2 गुना वर्ग मूल 3 तो नीचे जो 3 है कर लाई कर ले 3 नू भी 2 वर्ग मूल देन दन लिख्या जा सकता है वर्ग मूल 3 वर्ग मूल 3 वर्ग मूल 3 ना वर्ग मूल 3 कट्या जाएगा ते आंसर आ जाएगा वर्ग मूल 2 बटा 3 जो के अपने को इस समी करंदा मूल आ गया है दोनों मूल ब्राबर हान एसलिए दोनों ही जो मूल हान तो वर्ग मूल दो बटा वर्ग मूल तेन आजनगे जी पहला मूल दो वर्ग मूल दो बटा वर्ग मूल तेन दूसरा मूल भी अपने को आज़ाएगा वर्ग मूल दो बटा वर्ग मूल तेन सुने अपने को इस से दा और पार्ट है, जी, तेश्दे विच भी अपना समी करन्द मूल पता करने हैं, समी करन्द दिती हुई है, ते देखो, पहला अपना समी करन्द जो दो कती समी करन्दा आम रूप हुंदा है, उस देनार कंपेर करके, ते अपना A, B ये ते C दा मूल ते देखो इसनों आम रूप देनार कंपेर कर दे हाँ जो दो कती सम्मी करन दा आम रूप हुंदा है ax² जमा bx जमा c ब्रबर 0 ते एथों देखो a ते b c दा मुरपा पता कर लेने हाँ a अपने को 2 दे ब्रबर आजाएगा जी b अपने को देखो की आएगा जी 7 कटाओ दा 7 ते c अपने को आगया है जी 3 दे ब्रबर c अपने को है 3 दे ब्रबर ते हुन आपा पता करना है discriminant उस दा फॉर्मुला की हुंदा है वड़ा d किस दे ब्रबर हुनल है b d का 2 कटाओ चार a c उनने थे मुल पता दना है सारी अपने देखो जी b d का 2 कटाओ चार इस ब्रैकर दे वेच a दा मुल ते हे सीदा मुल ते देखो आपने को a, b ये सीदा मुल थे पता दने है बी दा मुल कटाव सत है एजा मुल दो है ठी consideration मुल तेन है कटाव सत दा बर्ग 797 गुना करांगे एते स्टून अपने को उन्य जाएगा कटाव कर जाएगा क्युकि ऊपर का 2 है फिर अगे कटाव दा साइन है इननों फिर गुणा करांगे देखो चार गुणा दो आठ अठो ते यां चौवी ते जे कर उनिंजा दे विच्चों आपा चौवी नू कुटा देने हान ते डी स्टूंड अपने को किन्ना बज जाएगा पच्ची ते होन आगए है जी पच्ची जो के जीरो तो वड़ा है इसलिए दो क आती समय करन्दे जो मूल हान वो अपने को वास्त्विक आते वख़़ख होनगे होन अपा पता किसता करने हान देखो जी मूल पता करन्दा फॉर्मुला की होएगा एक्स ब्राबर कटाओ दा बी जमा वर्ग मूल डी बटा दो ए कॉमा दो मूल आणगे कटाओ दा बी एक बार बिजकार प्लस सी, होने एक बार बिजकार माइनस पादना है, माइनस दा डी बटा दो ए, तो ए थे होने सुना पना वैल्यू फिल करदनी है जी, देखो, एक्स ब्राबर, कटाओ दा भी, क्योंकि एस जगाते अपने को, जो भी बी दी वैल्यू थे नजरा रही थे आना देखो, इस बी दी वैल्यू दा अपना साइन चेंज का देना है, कटाओ दा साथ है, तो ए थे आपना जमा दा साथ पा देना है, जमा, अगे जमा दा साइन है, वर्ग मूल डी, डी अपने को है जी, पच्ची, वर्ग मूल पच्ची, बटा अपने को, दो ए, ए अपने को क कटाओ फिर वर्ग मूल पची बटा दो गुणा ए हूँ चुण उपर देखो आपने को किया गया है जी साथ एससे तरह आजाएगा जमा वर्ग मूल पची ए पांज़े बराबर हुनदा है तो नीचे दो गुणा दो चार आजाएगा इसे तरह 7 कटाओ, भर्गमूर पच्ची 5 होएगा, नीचे 4 आ जाएगा, हुन देखो अगे अपने को, 7 जमा 5 उपर 12, नीचे 4, 7 विचों 5 कटाओ आ वागे, ते ए अपने को 2 बाज जाएगा, 2 बटा 4, हुन इस दिस्टोन अपने को कटिंग हो रही है, देखो 4 दे पाड़ पाइवेच चार कट्ट्या जाएगा, 2 ते देखोन, X दे अपने को जो वैलू आ गई है, हान, O आ गया है, 3, पहली वैलू 3 है, दूसरी वैलू आ गई है, 1 बटा 2, ते एह इस्टोन अपने को A से सम्मी करन दे, मूल हान जी, इस्टोन अबला कुशन इस तरह है, जी, आँक गनितिक लड़ी दे नंबर हान जी, ते आँक गनितिक लड़ी दे विचोन आपाँ जोड किस्तरा पता करना हुन दा है, सब तो पहला आपनो A, N अटे D दा मूल पता होना चाहिदा है, ते जी करे ते न नंबर, ते आपनो मूल पता होन, A, N अते D, ते फिर आपाँ आँक गनितिक लड़ी दे जोड है, वो पता कर सकते हां ची, ते देखो एथे अपने को N, A ये ते D दा की मूल होएगा जी, ते जिस जगा तो A, P, जो आँक गनितिक लड़ी स्टार्ट हो रही है, वो पहली टर्म है, उसनों आपाँ A, 1 अट नोट कर दे हां, उसनों अग आँक गनितिक लड़ी दे जी किन्ने पद हां, जी किन्निया टर्म्स हां, ते इस विच देखो जो पहली टर्म है, वो अपने को किन्नी आगई है, जी A किस देखकल टू आगया है, कटाओ दा पांज, जी तो A, P, जो एपी स्टार्ट हो रही है, वो पहला नमबर उसनों आ अपां A के दिन ने हान, अपां पता करना है इस दा सांजा अंतर D, ते सांजे अंतर दा की फॉर्म ना होंदा है, A2, A2 माइनस A1, A2 दे विच देखो अपां A1 नो कटा देना होंदा है, जी A2 देखो अपने को S ब्रेकर दे विच आपां A2 दा मूल परना है, कटाओ, S ब् अपने को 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 अपन ते AN आपने को आ जाएगा जी कटाओ दा 200T अफ़े अन दा फॉर्मला की होंदा है जी AN दा फॉर्मला होंदा है A जमा N-1D अफ़े इस जगा ते अपां A अथे D दा मूल पर के ते तो अपां N दा मूल कर लेना है जी आफ़े देखो आपने को किना है जी A अपने को है कटाओ धा 5 जमा इस जगाँ ब्रैकेट N-1 ते D अपने को किन ना है कटाओ धा 3 बराबर अपने को 203 है और देको A कटाओ धा 5 और इस ब्रैकेट नो आपना solve का दना है कटाओ धे 3 नू इना दुआन आपना गुना कर दना है यह कटाओ ते 3N आजाएगा ते कटाओ एक नू कटाओ ते देनार गुना करांगे जमादा 3 आजाएगा ते कटाओ 203 अपने को आजाएगा जी अपने को आजाएगा दो सो अठाई बटा तिन इस दी कटिंग करांगे तेन दे पाड़े वेच्छते ए स्टून अपने को आजाएगा जी 76 एट मीनित अपने को आजाएगा जी हूँ स्टून पहला तुसी एन जो कोशन है उसनों नोट कर लो फिर अपना अगेस दा जोड पता कर दे हां जी ते स्टून आपना हूँ देखो A, D याथ N दी वेल्यू अपना पता कर ली है ते हूँ जोड दा फॉर्मला की हूँ दा है उसनों आपना एसनाड नोट कर दे हां फॉर्मला की हूँ दा है जी N बटा दो गुना ब्रैकेट दे अंदर A जमा L ये थे L अपने को की है जी ये लास्ट टर्म है L जिसनों आपना A एन लिख ऐसी ते हूँ आपने ये सारी वेल्यू दे फिल का दनी है जी N अपने को किना आग है चैतर चैतर बटा दो लिखांगे ए दा मुल अपने को कटाओ पांज है ते L दा मुल अपने को कटाओ दो सो टी है जी हूँ देखो चैतर दे नाल दो दी कटिंग हो जाएगी ए अठती आ जाएगा ते ब्रैकेट दे अंदर आपने को कटाओ पान जोते कटाओ 203 है यह मेलके आपने को दोनों कटाओ बाले हान जमा हो जनगे 200 पैंती ते जे कर हुन 78 नू 25 नल गुना करांगे ते एस तुन आपने को आजाएगा जी 8 9 10 0 ते अगे क्योंके एक कटाओ दा साइन इस दे विच है जे तो गुना करांगे ते एक कटाओ दा साइन इस नंबर दे अगे आजाएगा इट मीन आपने को ए जो आंक गनित्ते की लड़ी दिती सी इस आंकां दे सारें दा जोड के ना आगे है जी कटाओ दा 8 930 पी तो अगला कोशन इस तरह है जी तेन अंका वालियां किनिया संख्यामा सात दे नाल पाजोग हान अपनु पहला पता होना चाहिए है कि तेन अंका वालियां संख्यामा कितों स्टार्ट हों दिया हान आपन पता है कि तेन अंकावलियां जो संख्यामा हान ओ सौतों स्टार्ट हुन दिया हान ते नौसो नड़े निमे ते जाके ओ खत्म हुन दिया हान पर सौतों लेके नौसो नड़े निमे तक सारियां जो संख्यामा हान ओ साद्धे नरपा जोग नहीं हान साद्धे पाड़े वेच नहीं हो दिया हन ते आपां लबणिया हन ओ संख्या माँ पहला कि जो साद्धे पाड़े वेच आ जान ते एसलिए आपां की करना है सौनू भी साद्धे नाल पाग कर देना है जी ते नौ सोन डे निमेनू फाहर नबर कड़ने हैं कि फो नमबर स्टार्ट होगे पहला नमबर कित उस्टार्ट होएगी इनड वाला लगे जे सॉस्त सद्राल शुबहुन टैटी दो अपने को बाकी बाची गया है जी एस तरह एदर भी देख दिया जी 900 नड़े निम्हें भी सात्य नार्पा करो साते कम साता जाएगा दो उपरों आपने को पांच बाचे गया है जी ते हूण देखो आपने को पहला नंबर किस्ता पता करना है ते एंड वाला जो नंबर है किस्ता पता करना है जी पहला नंबर किस्ता पता करना है पहला साध्य विच्छों अपने को बाकी बजदा है उसनों से अपने को अंका जाएगा जी नो सो चरण में तेन अंका दी जो संख्या है जो साध्य पाड़े वेचाएगी ते शुरू अपने किस्तों करना है एक सो पांच तों जी ते स्टून पहला तुसी एंड ना रूड कर लो फिर अपना आगगे चाल दें जी श्टून देखो अपने को संख्यामा केरिया आजन गिया, स्टार्ट अपने कि तो करना है जी multip तों पहली संख्या 105 आ गए है उस दे विच फिर आपना साथ साथ जोड़ी जाने हैं क्योंकि साथ दे नंरल पात जोग संख्यामा हने इस देविच बिच साथ जोड़ दो 112 इस दे विच फिर को एक अंक गिनित्ती की लड़ी है ते अंक गिनित्ती की लड़ी देविच देखो A हुंदी है जी अपने को पहली टर्म A1 A हुंदी है जी A2 इस तरह अगली टर्म A3 ते जो लास्ट टर्म है उसनों अपने को अ लिख लेने हान AN ते étaज हान देखो ज rec instrument को आ गया है 105 जो D है साथ दा फरक है क्योंकि साथ दे पड़े विच रखमा आ रही है हान D अपने को साथ आ जाएगा ते A N अपने को किनना जाएगा जी 994 में ते हों सुना पाए थे A N दा फॉर्मला लगा दना है A N दा देखो की फॉर्मला होंदा है A जमा N कटाओ 1 N कटाओ 1D जड़ी जड़ी वैल्यू आपनों पता है वो आपने फिल कार देनी है देखो A N दा मूल किनना है 994 में तो इस दे आपना 994 में लिख देना है जी बराबर A दा मूल किनना है 105 जमा ब्रेकट दे अंदर N कटाओ 1 तो D दा मूल किनना है जी अपने को 7 होना आपना इस ब्रेकट नूँ सॉल्व करना है देखो पहला ब्रेकट दे बाहर 7 है तो 7 नूँ आपना दुआ ना गुना कर देना है N देना लबी तो 1 देना लबी ए देखो किनना आ जाएगा जी 994 में बराबर 105 ये आजाएगा 7N ना करांगे 7N कटाओ 7 ते स्टन पहला तुसी इना नोट कर लो फिर आपके चल दे हां जी तो अगला स्टेप देखो जी आपना की करना है जो 7N है उसनों आपका इसे तरफ रखना है ते जो 105 है ते कटाओ दा 7 है उसनों आपका इदर लियाओना है बराबर तों खबे पासे ते देखो 944 में इदर ही जाएगा ये 105 जो तों एदर आएगा ते कटाओ दा हो जाएगा क्योंकि एदर जमादा है दूसी तरफ जागे कटाओ दा इसे तरह जो कटाओ दा साथ है उस दों एदर आएगा ते उस जमादा साथ हो जाएगा तो बराबर अपने को किया जाएगा जी 7 N उन देखो 944 में विच्छों आपका 105 नू कटाओ आदमागे ते ये अपने को आजाएगा 889 जमादा साथ बराबर साथ N उन जी 899 में दे बिच आपका साथ करदना है ते थो आपका N फाइन फाइन आट करना है देखो N दी वेल्यू किनी आएगी 800 शन में आपका साथ दे नडपा करदनी है साथ एकम साथ एक उपरों 9 आगे सत्तो दूनी 14 पांज उपरों 6 आगे आपने को ते सत्तू आठ शिपन जा ते देखो अपने को कटिंग करके किना आएगा 108 अंसरा जाएगा इसनों कटिंग करके 108 इट में जो N अपने को आगे हो किना आगे 108 इस दा मतलब है जी तेन अंका वालियां किनी आ संख्यामा हान अपने को जो साथ देन अलपा आजोग हान 128 संख्यामा हान जी सुना अला कोशन इस तरह है जी दो जहियां लगातार टांक तना आतमक संपूरन संख्यामा पता करो जिना दे वर्गादा जोड 290 होगे ते इस तो आपने क्या गया है थे दो लगातार पता करोशन जेंज भी किता जा सकता है टांक लिख्या होँए जए ज Dis environ लगातार लिख्या होँए ते उत्धे हमेशा आपने दो संख्यामा केडियां लेनिया हों दिया हन जी एक X1 ते दूसरा X जमा 2 ए 2 आपने संख्यामा मान लेनिया हन जी ते देखो अपा मानलेने हन संख्यामा अपने को केडिया हन जी मानलो संख्यामा अपा संख्यामा जड़े नंबर हन केड़े मानले हन जी दो लगातार टांक तन आत्मक संपूरन संख्यामा एक एकस ते दूसरा नंबर अपा मानले है कौमा पाके एकस जमा दो ते क्वेशन दे बिच क्या गया है इना दे वर्गा दा जोड किस दे बराबर है दो सो नबे इट में पहली दा वर्ग जमा दूसरी दा वर्ग ए दोना दा वर्ग धा जोर किस दे ब्राबर है दी 6 x जाल भड़ा न चार जाल गाना है बरबर किना है 290 नहीं देखो X दिका 2 2 बरी आगया है तो ए अपने को बन जाएगा 2X दिका 2 इत्थे नाड 4X है फिर अपने को जमा 4 है हुन आपने 290 नो भी इदर शिफ्ट कर देना है तो एदर आगे 290 कटा हो जाएगा तो बरबर की बन जाएगा 0 होन देखो एदर आएगा 2X दिका 2 जमा 4X तरह ए देखो किना जी आजाएगा अपने को चार जमा देहां 290 कटा ओुदेहां तरह ए अपने कोटा के किना जाएगा 200 26 आजाएगा तरह अपने को आजाएगा जमा 2X च्टाओ एक सो तरताड़ी यह देखो होने थे अपने को की बन जाएगा यह बन गया है अपने को 2 का तीशा में करने x दिका 2, जमा 2x, कटा हो, 133 ब्राबर 0, होन इसनों solve किस तरह करना है, इसनों आपका करांगे, जी middle term splitting देनार, जो center वाली term है, इसनों आपका दो पार्ट दे विच ब्रेक अप कर देना है, ते पहला sign दिखो केड़ा आएगा, जमा दा sign, पहला sign आएगा, फिर इस sign नों इसनों गुणा करांगे, प्लस नों कटा हो देनार गुणा करांगे, जमा नों कटा हो देनार गुणा करांगे, ते कटा हो आजाएगा, ते दो नंबर लेने हान, जिना नों गुणा करके 133 आवे, ते प्लस माइनस करके वो अपने को दो आने चाहिए दे हां ते नंबर आपन नजर आ रहे हां 13 ते 11 13 दे विच्चों 11 कटा मांगे 2 भी आ जाएगा 13 नूं 11 देना गुना करांगे 133 भी आ जाएगा ते होने बन जाएगा अपने को देखो जी X दी का 2 तो इस दो दी जगाते आपना लिख देना है 13 ते 11 जमा 13X कटा होदा 11X माइनस 133 भी बराबबर अपने को 0 है जी होन देखो पहले दो दे विच्चों की अपने को कॉमन आ रहा है X कॉमन आ जाएगा ते यह थे बाद जाएगा ब्रैकर दे अंदर X जमा 13 दूसरे दे विच्चों अपने को कटा हो 11 कॉमन आ जाएगा फिर बाद जाएगा X जमा 13 बराबर 0 X जमा 13 नों अपना ब्रैकर बाहर ले ले लेना है अंदर बाद जाना है जी X माइनस 11 बराबर 0 सुमन पहला इस देख तुसी नोट कार लो फिर अपने को किया गया सी X जमा 13 X कटाओ 11 बराबर 0 होन इस नोट अलाग अपना 0 दे बराबर कार दना है X जमा 13 नों भी बराबर 0 X कटाओ 11 नों भी बराबर 0 इत्थों देख को X किया जाएगा जमा 13 है दूसी तरफ लाए जाएगे X कटाओ 11 हो जाएगा इस तरफ अपने को कटाओ 11 है दूसी तरफ जाएगा तो जमा दा 11 हो जाएगा जी तो नोट देखो आपनों की लिख ऐसी टांक तनात्मक संपूरन संख्यावा ते एथे देखो A अपने को कटाओ दे वेच आ गई है तनात्मक संपूरन संख्यामा आपने को नहीं है तनात्मक मतलब हुंद है जमा बढ़ा ते ए आपने को कटाओ बढ़ा आगया है इसनों लिखना है कि ए नहीं हो सकदा जो जिस तरफ 13 है उस तरफ आप लिखना है ए कटाओ 13 नहीं हो सकदा इस दा मतलब आपने को जो नंबर है X किस दे बरबर आ गया है जी 11 दे ते आपने को 2 संख्यामा केडियां केडियां सान एक सी आपने को X ते दूसरी संख्यासी आपने को X जमा 2 एक्स दी जगा ग्यारा आगया है ग्यारा तो दूसरा नंबर किया जाएगा ग्यारा जमा दो ग्यारा कॉमा ग्यारा जमा दो केना आगया है जी तेरा इट मीन अपने को दो जो टांक तेना आत्मक संपूरे संख्यामा हान ओ केडियां आगे हान दो लगाता टांक तेना आत्मक संपूरे संख्यामा केडियां आगे हान ग्यारा अते तेरा सुना अला कुशन इस तरह है जी आठ दे पहले पंदरा गुण जादा जोड़ फल बता करो ते ये देखवा आठ दे पहले 15 गुण जपने को केड़े होनगे आपने आठ दा पाड़ा पड़ना है जी 15 तक आठे कम आठ अठ दुनी 16 अठु तेया चौवी एसे तरह आठ दा पाड़ा पड़ना है 15 तक ते आठ गुणा 15 गुण आजाएगा स्टून अपने को 100B ते अपाँ इना सारियां जो संख्यांवा लिखे हान इना दा की पता करना है जी जोड़ फाल ते अपाँ नु नज़र आ रहा है कि इस सारियां जो संख्यांवा लिखे हान ए अंक गिनितिक लड़िया हान जी term यह जो अपने को last term देती हुई है ए अपने को जो an है इसनों an भी लिख सकते हैं ते इसनों l भी लिखे जानदा है an जा l ए अपने को 100v है ते किन्या terms है आपने को n किन्ना है n किन्ने गुण जापा लेहां 15 गुण जापा लेहां बटा दो गुणा ब्रैकेट दे अंदर A जमा L ते जड़ी जड़ी value अपने पता है थे आप फिल कर देनी है जी N अपने को 15 है 15 बटा दो गुणा ब्रैकेट दे अंदर A A अपने को 8 है ते L देखो अपने को किनना है एकसो वी ते ए देखो किन्ना आजाएगा जी अपने को होण एस दा किया जाएगा पंद्रा बटा दो ते जेकर आपायना नू जोड़ देने हान आठ आते एकसो वी नू ते ए आजाएगा एकसो अठाई दो दे पाड़े विच एकसो अठाई कट्टे आजाएगा चौंट ते जो जोडफल है वो आजाएगा 15 गुना चौंट ते जे कर 15 नो अपने को किन्ना आजाएगा 960 इट मीन अपने को ये जो 8 दे पहले 15 गुन जहान एन अदा किन्ना जोड़ा गया है जी 960 आगया है इसनों लगला कुशन इस तरह है जी एक AP अपन दिती होई है जी 24, 21, 18 and so on इस AP दे किन्ने पाद ले जान किन्या इस दियां टर्म्स ले जान कि उना दा जो जो जोडफल है वो 78 दे एक को लाजबे उने थे आप पता करना है जी पहले डी सांजा अंतर सांजा अंतर की होंदा है दूसरी टर्म जे विच्चों पहली टर्म आपने को है जी इककी पहली टर्म आपने को है चौवी इककी कटाओ चौवी ते ए देखो किन्ना आगया अपने को जी कटाओ दा ते जोडफल आपन तर देता होया है, हुन तर आना देखो S साब आनों देता होया है 38 तर दे एक्वल ते यह थे आपना S दा फॉर्मला लगाना है, इसनों S N भी लिखा जा सकता है, S दे पैर वेच N पा देओ, तो ए अपने अपने को जोड़फल दा फॉर्मला इसनों S भी लिख सकते हैं कर ला ते S N भी लिखा जानदा है हुन देखो आपना S N दा फॉर्मला लगा देना है यह थे देखो आपने को हुन आपना S N दा फॉर्मला लगा देने है S N दा फॉर्मला की हुनदा है जी एपी दा, हुँझ जेड़ी वैल्यू आपण देती है वह आपण इसे फेल कर दनी है S N दीजेगा आपां 78 फेल कर दना है N आपण नुपता नहीं है, बटा 2 गुणा 2 A, 2 नुँँ आपा A देना गुणा कर दना है A अपने को 24 है, 24 नुँ दो देना गुणा करांगे ते इस अपने को 80 आजाएगा जमा N, कटाओ 1, ते D, D अपने को किना है कटाओ दा 3, इते कटाओ दा 3 पार दना है अपां अगला स्टेप देखो जी, 78 आपां इससे तरह लिख लिएना है N बटा 2 नुँ भी इससे तरह लिख लिएना है 80 अड़ा दी भी इससे तरह आजाएगा ते पहला आपां इस ब्रेकर नुँ स्वल करना है कटाओ तेन को अपां एन देना गुणा करना है ते फिर कटाओ N नुँ अपां कटाओ तेन नू अपने को तेन आ जाएगा जी ते होन देखो या की बन गए जी अपने को 78 बराबर n बटा 2 गुणा होन देखो 88 ते 3 ये मिलके एकवंजा बन जानगे कटाओ दा तेन एन इस तरही आ जाएगा जी अपने को पहला तो सी ये से तक रोड पिर आ आपनगे कर देना जी इस दो नू एदर 78 देनार गुना कर देना है ते एस N आपा इस ब्रैकट दे अंदर गुना कर देना है ते 78 नू दो देनार गुना करांगे ते हों सूण आपाकी करना है, इनननों इदर शिफ्ट का देना है। खब्बे तों, सज्जे तों खब्बे पासे दूआ नों ले आना है। कटा ओदा, तेन N दा वर्ग है। एदरा के तेन N दा वर्ग हो जाएगा, गवंजा आण है, ते एदरा के कटा होदा, अकवंजा एन हो जाएगा ते एक सोश पंजा पहला ही ये दिरहान प्लस दा ओ प्लस दा ही रहेगा ते हूं सुन देखो ए सारे ही 3,2,1 डवाइड हो रहा है इसनों भी 3,2,1 डवाइड कर देने हाँ इसनों भी 3,2,1 ते इसनों भी 3,2 ते ए देखो एथे n दा बर्ग आ जाएगा 3,2 पाड़े विज 1 बंजा गट्या जाएगा स्तारा थे ते ते अंदे पाड़े वेज एक सो स्पंजा कटिया जाएगा अपने को बबंजा ते यह थे बबंजा आ जागा यह थे स्तारा एन आ जाएगा ते हून सुना अपाँ इस दे विच की करना है जी मेडल टर्म स्प्लिटिंग लगा देनी है जिस तरह अपाँ पिछे कीता है कटाओ स्तारा एन जमा बबंजा इस दे विच देखोना अपाँ मेडल टर्म स्प्लिटिंग सेंटर वाड़ी टर्म अपाँ स्प्लिट कर देना है पहला साइन गटाओ दा फिर गटाओ नुन जमाना गुनागीता आपनेो अकटाओ ते दोनोन ही साइन गटाओ दे हनक्ता दूर असरे है क्टाओ धेला समय क्याक जोड़ां आवे ते गुनापोर नंपर ने आज़र करें ते चार, 13 नूँ बिच्चे चार जोड़ांगे ते सतारां भी आजाएगा ते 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 देखो बन गया N दीका दो कटाओ, तेड़ा N कटाओ धा, 4N जमा धा भवंजा, ते ए देखो होण एना दूआ बीच्चों की कममन आ रहे है जी N ते एना दूआ दी वीच्चों ह님प तेरा आजाएगा एतनों 4 नूं common लेलो बबंजा नूं अपां लग सकते हैं 4 गुणा 13 ते एना दुआ विच्छ देखो 4 बार आजाएगा अंदर बच गया n कटाओ 13 होन जो n कटाओ 13 है इसनों आपां बार common लेलाना है ते अंदर बार जाना है जी n कटाओ 4 ब्राबर 0 ते ए एक बार एक बार एन कटाओ 4 नूं 0 ते एथो एन दी वैलू अपने को आगई है 13 ते एक एन दी एथो वैलू आजाएगी अपने को 4 इटमीन अपने को एन दी याँ दो वैलू आगई है हान 4 हते 13 ते एटमीन जो question दे मुझ कुछ है ही किन्ने पाद ले जान के उना दा जो जोड़ी है तो उना दा जोड़ फल भी 78 ही आवेगा जी उसनों जेकर एक question ता नूं थोड़ा तफ लगा है तो तुसी की कर सकते हो जो इस दा जाँ पार्ट है सही मिलान करने वाला वो question तुसी एजली कर सकते हो इस दे वी सिर्फ formula हन ते formula हन आपा match करना है जी पहला देख आपने को AP दे N में पादा सूतर हनदा है जी इसनों आपा AN कहा देने हैं फिर AP दे N पादा जोड़ दा सूतर जोड़ दा सूतर की हनदा है उसनों आपा SN न डोड़ कर देहां जी ते SN दा formula आपने को A हनदा है जी N बटा 2 bracket दे अंदर 2A जमा N-1D अग्गे है जी आपने को सांजा आंतर सांजा आंतर नों आपां छोटे D न लिख देहां ते इस दा formula अपने को हनदा है जी A N जमा 1 वान विच्छों आपने को A N कटा देना हनदा जी दूसरी term दे विच्छों पैरी term कटा दे ते अपने को D आ जानदा है इसे तरह AP दा N मा पद जगाए थे पंजमा पद लिखता है इत में A5 A5 दा की formula होगा जी A जमा 4D जो पिछला question कीता है उस दी जगा ते तुसी A वाला question easily solve कर सकते हो इसनों सिर्फ मैची करना है formula नों ते ताड़े 4D चार नंबर पूरे आ जानेगे जी अपने को 6 अंका दे प्रेशन स्टार्ट हो गया है ते पहला जो starma question है वो अपने को एक theorem है उस दे वेच जान है एक उपर theorem लिखी हुई है एक नीचे theorem लिखी हुई है ते उपर वाली theorem देखो केड़ी है जी सिद करो के एक सामकोन तिकोन वेच करन दा वर्ग बाकी दो अपने को है जी थेल्ज theorem जिसनों अपना बीपीटी theorem भी कहा दे नहां जी ते इस दा भी लिंक तानु दिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विच मिल जाएगा सारियां ही जो theorem है उन्हादा वैसे लिंक में दिस्क्रिप्शन बॉक्स दे पादोंगा तुसी वो सारियां theorem से उत्थो जाके देख सकते हो ए दो थियुरिम तानु पेपर विच आउन गियां दुआं विचे तुसी एक करनी है ते जिडिता नुँ इजी लगेगी वो तुसी कर लेना है जी ते इस दा लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विच पा देता है उसते क्लिक करके तुसी इस वीडियो नुँ देख लेना है जी तुसी लिंक विच जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे जाके उस लिंक ते क्लिक करके ते इस मद्धी का वड़े क्वेशन देख सकते हो जी तुने अपना लास्ट क्वेशन है इस दे विच भी देखो आपने को की पुछिया गया है एक टेबल देता होया है ते पोजन उपर खर्च दा मद मान पता करो स्टोन एते भी मैं एक अलग तो वीडियो बनाई होई है जिस दा लिंक तानों डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विच मिल जाएगा उस लिंक ते क्लिक करके तुसे इस वड़े क्वेशन नों सौल देख सकते हो जी किस तरह इस नों अपना इजी बेनल हल करना है मेरे चैनल नों सबस्क्राइब करदा ते बेल लाइक उन्नों भी जूर पैस करदा न ताजो मेरी हरे एक नवी बीडियो दी नोटिफिकेशन तानों मिल सके ते हों सटोड़ मिलागे एक नवी वीडियो विच एक नवी जान करी लेके उँद्व तक ली तान बात